तो चलिए स्टार्ट करते हैं स्लोगिन बटन की कोडिंग सबसे पहले हम लोग इस वाले फिल्ड का नाम पता लगेंगे क्या है इसका नाम है जी टेक्स फिल्ड वन तो मैंने इसका नाम चेंज कर दिया अब दोनों फिल्ड से वेल्यों गए उसके बाद मैच होगी डेटाबेस से टेबल बनाए तो इस बटन पर राइट लिक करिएगा इवेंट में जाए और एक्षन पॉफूब्वन इवेंट क्योंकि यहापकर एक्षन लेस्न करें तो एक्षन पॉफूब्वन इवेंट जो ह यहाँ पर आप कोड करें जो भी हैं कोड करेंगे उस बटम पर एक्षन सबसे पहले हम यहाँ पर रेकेंगे स्ट्रेंग ए आई डी इस इक्वल टू ए डॉट ए मतलब उस टेक्स्विल का नाम गाट टेक्स्वों मैतटड जैसे वेल्यू गैट होगी अब जो पासवड वाले फिल्ड है उसकी वेल्यू गैट कर रहे है पासवड नाम के वेरबल में वह वह वैल्यू हमें मिलेगी पासवड के एक मैथड इसका नमें गैट पासवड पहले गैट टेक्स्वाट होता था नग्वोड एप्रिकेटिड है और इसी मैथड़ों को इसका रिप्लेस किया गया है तो यह चलिए हम जूस करेंगे यह पासवड मैथड गैट पासवड मैथड जो है और इसका मतलब यह हुआ कि मुझे जो वैल्यू आएगी यहां से इसे इसे कनवर्ट करना होगा इस ट्रिंग में यहां पर एक स्ट्रिंग क्लास का उप्ज़ अब इन दोनों वैल्यू को गैट करने के बाद मुझे डेटाबेस से मैच कराना है कि यह दोनों वैल्यू जो है सही है कि नहीं तो उसके लिए मुझे यहां पर एक प्राइब लोक और एक कैच ब्लोक लगाना होगा फर एक स्ट्चन हैंद्लिंग क्यों कोड होने जा रहा ह चाहें तो आप इन दोनों वैल्यूज को भी इस फिल्ड के अंदर रख सकते हैं अभी जे डी बीसी अगर आप जानते हैं तो सबसे पहले चेक कर लेते हैं कि दोनों वैल में से कोई ब्लैंक तो नहीं हो सकता है कि आप आपने पासवर्ड में कुछ टाइप ही नहीं करा और सिदे बटन प्रैस कर दिया इसकी जोट नहीं तो चलिए जे डी बीसी का कोड में यहां पर करेंगे जे डी बीसी में डॉट जे डी बीसी डॉट राइवर यह मारा ड्राइवर हो गया है कि इसके बाद हम लोग कनेक्शन क्रेट करते हैं कि कनेक्शन सी इस इक्वाल टू ड्राइवर मेनेजर का ड्राइवर मेनेजर का एक मैथटर यह कनेक्शन है यह इन पेकेज की क्लास है इसलिए तो इसलिए package import और यह interface एक package का है जिसका नाम है java.sql तो पहले हमें package import लगाना होगा तो मैंने टॉप में जाके यहां पर लिखा import java.sql.asterick और फिर अपने पोर्ड में यहां पर मैंसर कोल करा उसका नाम है get connection तीन value पास करेंगी तो हमारा mysql का path क्या है तो path हमारा है jdvc colon mysql colon slash localhost इसके बाद port number 3306 and then schema का नाम schema name है clients all इसके बाद यहां पर अपने mysql का इंस्टांस का आइडी और पास्वर्ड यहां से मरे ड्राइवर लोड़गा है यहां से connection create होगे हम लोग यहां पर create करेंगे statement st is equal to connection.create statement से statement create होगे हम लोग अपनी query fire करेंगे query fire निगले क्योंकि हम लोग को data match कराना है यहां पर method होगा execute query execute query वाला जो method है यह मैंने यहां को call करा अपनी query लेकिए query होगी हमारी select star from table name is admin login where id is equal to जो मैं हमें पास्वर्म हो और password is equal to जो पास्वर्म होगी है क्योंकि दोनों values यहां पर आ जाएंगी यह id value यहां पर आ जाएगी और यह password वाली value यहां पर आ जाएगी उसके लिए मुझे इस string को break करना पड़ेगा ऐसे और अपना variable पीच में ऐसे रख जेना है जैसे कि इस variable की value जो है वहां से हमें यहां पर मिल पाए ऐसे ही अपने password वाले variable की value जैसे ही यह method execute होगा तो यह query database में पास होगी database में पहुंचेगी जैसे ही method execute होगा तो यह query जहां लिकिए SQL database में पहुचेगी और वहां से result आपको मिलेगा कि data match हुआ कि नहीं हुआ अगर match कर गया तो entire row आपको return कराएगा और अगर match नहीं करा तो आपको कोई भी row नहीं मिलेगी जो भी result हमें मिलेगा वो एक interface के through hold होता है उसका नाम में result set तो इस method से हमें result set interface के through result मिलेगा अधर इस method से एक query आएगी और query को में result set interface के through इस variable में hold कर लूँगा वो query तो इस method से एक row आएगी अगर match हुआ तो नहीं तो नहीं next यह method true false देगा अगर यह data match हुआ और row इसे मिली तो true देगा और अगर data match नहीं हुआ तो इसे कोई row नहीं मिलेगी तो यह method false देगा तो false is का मतलब कोई data wrong with the credentials जो टाइप हुए वो गलत है नहीं देगी और इस चला तो इसका मतलब credentials सहीं है और match कर गया तो मुझे क्या करना है एक home वाले frame का object बनाना है और उसके उपर method call करना है set visible true इस method के call होने से वह frame visible हो जाएगा जो हम चाहते हैं और हमारा जो अपना frame है जो लोग इन वाला frame है वो डिस्पोस करना है उसको करेंगे थोजी और अगर डेटा मैच नहीं करा तो मैं चाहता हूं कि भी message open आई जिसमें लिखाओ कि भी ID password something is wrong रहा है रहा है रहा है इंटरेस कुछ पर के message display करने के लिए हम लोग swing में यूज करते हैं जे option नाम की class का जे option pane नाम की class है उसका एक method है शोडायलोग तो इस शोडायलोग window जो है तो मैसे डायलोग करके है तो मैसे डायलोग window है जिसमें हम लोग यहां पर पहले तो जो container है वो पास करेंगी पेरिंट कंटेंटर को होँ है तो कोई पेरिंट ने इंडिपेंडेंट यह डिस्पले करेंगा और message जो होगा यहां पर पास नल का मतलब है कोई पी independent यह किसी भी पर्टिकलर पेरिंट का dependent नहीं है तो इंडिपेंडेंट मैसेज बोक्स ओपन होगा और मैसेज जो चाहिए मैसेज जो यहां लिए देंगे रोंग एंट्रेस करके यह हमारा मैसेज हो जाए लिए इतना कोड़ी रंग कराके देखते हैं पहले क्या रहा तो मैंने इस आप को रण कराया आइडी प्रासवर्ड एड्मिन और एडीम आप देख रहे हैं लेकिन होगा यह चीज़नों को याद आगे होगा यह जैसे बटन प्रेस करो मैं कि एक्सेप्शन थो होगा तो मैं लिखाऊगा ड्राइवर क्लास नोट फांड क्योंकि हमने अपने प्रजेक्ट में ड्राइ अब मैसेज तो कुछ आए नहीं से क्याच ब्लोक ब्लैंक रखता हुए तो क्याच ब्लोक में मैं चाहता हूँ कि जो भी एक्सेप्शन हो वह जो है एक्सेप्शन ही प्रिंट होगा है चलिए इसको रन कर आकर देखते हैं तो मैं यहां पर सही एंट्री करूँगा तब भी अब क्या झरी जो है मेरा किकि जो एक्छली क्या ड्राइवर ईसी लोड होगा वैसी तो मना करते एक है यह फिलेबलह ट्राइवर एक्सेम लोड न boils न 1950 इसको प्रालम न है तो प्रालम का हूं है कि आपको घ्यान दidän आप यहां पर लोड करा रहे हैं, JDBC का पार्ट है, JDBC अगर आपको नहीं आता है तो आप इस अपर वीडियो वीडियो जेडिवीजी के प्रूब आप सकते हैं, आप से अप देख सकते हैं, यहां पर यूज करा है, तो ड्राइवर लोड करने से पहले हमें उसे प्रोजेक्ट में एड करना मैं मैं सब डावन कर रÃख है Bishop कि यौक्त्क जाएंगे वैं कर दीट अर्वानी क्रीट है मैं सारे ज़र ऑफाइल मैंने सब डाइंड रख है इस सबलोड कर रकτη मैं की जार नासत्व हाइड नासे यह चलब वर्जन दो करें तो आहए इसको भरन करा कि दिखाते हूं जो मैं इसको रन कराया और यहाँ पर मैंने कुछ भी गलत एंट्री करी तो message आएगा रोम एंट्री करेंगे यहाँ पर लिखके आ रहा है यहाँ पर आएगा निया फ्रेम खुलेगा लोग के लोगा तो वह क्यों ने गया तो बाए यहां पर डेटा मिलने पर अगर सही एंटरी है तो हमें नया फ्रेम स्कूल करा बेदिन ध्रोज सकुना करने के लिए लेकियों सिंपल्य सब्सक्राइब सेम क्लास के फ्रेम को डिस्पोज कर देगा और नहीं वाली फ्रेम को हम नया से उपन कर रही है तो इस तरीके से लोग इन बटन हमारा जो है पर्फेक्टली काम करेगा अब एक बार और देख देख सेथे हैं यह हमारा आ गया और वह वाला चला गया तो यह प्रॉपर डोगिन हमारा हो गया है अब हम चाहते हैं कि भाई होम वाले फ्रेम के इस एड बटन पर यह सारी एंटेज डेटाबेस में स्टोर हो जाए तो इसका मतलब यह है कि इस बटन पर हम जो सारी वैल्यूस की सारी फिल्ड्स के लोग एट करनी है और फिर उन्हें जो है एक डेटाबेस से कनेक्शन क्रेट करके और और क्वैरी फा ही दूसरे फ्रेम के इस बटन पर हो还是 घृट पड़ेगी तो फिर वह सारी ड्रीवर में स्टैशन करेट करना ऐसा हमें हीं के और हम यहां बहुत हो क्रोड़ा का यह जोब नहीं करना चाहिए तो हम करतो सकते के इंवार करनाना चाहिए तो इसके मैं नहीं करूंग और मैं तो आसा इसको प्रॉफेशनली बनाता हूं और फॉर्मल जाते हैं हर बटन पर कोडिंग नहीं करेंगे यह चीज में हटाने जा रहा हूं इसको हटाने की तीन लाइन यहां से अड़े जाएंगे है क्वेरी तो बिस वात हर बटन के अलग होगी कि हर बटन के काम अलग आप की क्लास लास फ्रेम रेम नहीं बनाना जो पर इसका नाम आप कुछ भी दे सकते हैं मैंने डीवी कनेट दे दिया डीवी कनेट नाम की मेरी एक लास इसके अंदर जो है कि यहां पेक सिंपल जो है एक पब्लिक स्टैटिक वैर्बल बनाएंगे कनेक्शन इसमें मुलग अपना कनेक्शन होल्ड करेंगे और ऐसे एक बनेगा स्टैट्मेंट दोनों पैकेज के पार्ट है यहां पे जो जावा डॉट अब यहां पे अपन एक स्टैटिक ब्लोक बनाएंगे और उसके अंदर प्राइच लगा देंगे यहां पे वो ड्राइवर कोड जो है ड्राइवर लोडिंग का कोड़ यह तीन लाइन का कोड़ यहां से बब्लोक लोड़ क्लाइस के लुड़ होगी क्लास के लूड़ हमका स्केम्पेटर क्लास मना दिया अब कर रहा कर दो है ज्यादा बहुत प्रोफिशनल मीं कर सीनिस ऩंदी रखतें हैं स्केंडला उन्य था सर्थेक्टन करें अब भी वैद आप्टिक के था उप uns प्त में आपsk रहते हैं आप बस यहां लेखेंगे db package का नाब फिर अपनी class का नाम क्या है db connect और इसके उपर एक जब गार st नहीं है ऐसा है तो s. अब आपको driver नहीं लोड करना ना connection बनाना बस आप चाहते हैं कि इस बटन पर इटाबेस उसे तो सीधे db.db.s.de call करें और आपका यहां पर 6 फिलट वेडिक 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 करेंगे और उन 6 फिलट की वेडिक करके फिलटाबेस में इन्सर्ट बरिफार कर देंगे तो success will message कर देगे हैं और बाम अलत्हां पर इसकार करते हैं इस काम है